नमस्ते पीपल साथ and welcome to my YouTube channel. आज के इस वीडियो में मैं आपको ऐसी एक कंट्री के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ ट्रैवलिंग के बारे में, जहाँ पे इंडियंस को किसी भी टाइप की visa लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर अभी तक आप लोगों को ऐसा लगता था कि यूरोपियन कंट्रीज़ में जाने के लिए इंडियंस को चाहिए visa, तो दोस्तों आप थे गलत, क्योंकि एक ऐसी कंट्री है यूरोप में जहाँ पे इंडियंस को जाने के लिए visa लेने की ज़रूरत नहीं है। वहाँ पे इंडियंस को 30 दिन के लिए सिर्फ पासपोर्ट और टिकट लेके आप जाएंगे तो आपको वहाँ पे एंट्री मिल जाएगी। उस कंट्री का नाम है सर्बिया। सर्बिया एक छोटी सी स्लेविक कंट्री है जहाँ पे बहुत खूबसूरत आपको माउंटेन्स मिल जाएंगे, चर्च मिल जाएंगे और बहुत सारी खूबसूरत जगह घूमने के लिए मिल जाएगी, जैसे कि आपने अपनी टीवीज़ में देखा है यूरोप के बारे में। अगर आप उन लोगों में से एक है जिन्होंने अभी तक सर्बिया के बारे में कुछ भी नहीं सुना था या जाना चाहते हैं वहाँ पे, तो आपको ये वीडियो ज़रूर देखना चाहिए, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको हर एक चीज़ के बारे में बताऊंगा सर्बिया की, खासकर वहाँ के बजट। अगर आप इंडिया से वहाँ जाने के बारे में सोचते हैं तो चलिए बढ़ते हैं इस वीडियो की तरफ। सबसे पहले बात कर लेते हैं फ़्लाइट की, क्योंकि ऑफकोर्स आपको फ़्लाइट तो लेनी पड़ेगी वहाँ तक पहुँचने के लिए। मैंने जो डेट चूज़ की है वो है फर्स्ट ऑफ मार्च 2021। अगर आप न्यू दिल्ली से फ़्लाइट लेंगे वहाँ की कैपिटल Belgrade के लिए तो आपको खर्च करने पड़ेंगे 48,000 इंडियन रुपीज़ आने और जाने के दोनों पर पर्सन। ये प्राइस डिफरेंट हो सकता है, आप कौन सी डेट चूज़ करते हैं, कौन सी सिटी चूज़ करते हैं अपने एयरपोर्ट के लिए, बट ओवरऑल आपको 45 से 48,000 रुपीज़ खर्च करने पड़ेंगे पर पर्सन आने और जाने दोनों के लिए। हो गई फ़्लाइट की बात। अगर मैं visa की बात करूं तो आपको मैंने जैसे कि बताया इंडियंस को किसी भी टाइप की visa लेने की ज़रूरत नहीं है, आपको 30 डेज़ के लिए वहाँ पर visa बिल्कुल फ्री मिलता है। तो अब बात कर लेते हैं वहाँ की करेंसी के बारे में। अब जैसा कि आप सबको पता होगा यूरोप में जो मेन करेंसी चलती है उसका नाम है यूरोस, बट यहाँ पे जो मेन करेंसी है वो है वहाँ की सर्बियन दिनार, जो कि आपको वहाँ पे जाके एक्सचेंज करवानी पड़ेगी, क्योंकि ये क्लोज करेंसी है, आपको कहीं पे भी बाहरी करेंसी नहीं मिलेगी, आपको वहाँ जाके वो करेंसी एक्सचेंज करवानी पड़ेगी, आपको इंडिया से यूरोस या डॉलर्स लेके जाने पड़ेंगे। और जब आप वापस घूम फिर के आएंगे तो अगर आपको वो करेंसी अपने पास में नहीं रखनी है या आपके पास बहुत ज़्यादा करेंसी है तो आप वहीं पर वो एक्सचेंज करवा सकते हैं। एक अच्छी बात यह है सर्बिया में घूमने फिरने के बाद में जो भी आपको जो खर्च आएगा वो इतना ज़्यादा नहीं आएगा, क्योंकि इंडियन रुपीज़ के मुकाबले सर्बियन जो करेंसी है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं है। सौ रुपये वहाँ पे होते हैं 135 दिनार, जो कि एटलीस्ट पैंतीस रुपये का फ़र्क आता है, तो शायद हम इंडियंस को थोड़ा सा वहाँ पे फ़ायदा हो। करेंसी के बाद अब बात कर लेते हैं अकोमोडेशन के बारे में बात। इस कंट्री की एक तो ये अच्छी बात है कि ये कंट्री इतनी महंगी नहीं है रहने के मामले में। आपने देखा होगा कि बहुत सारी यूरोपियन कंट्रीज़ बहुत ज़्यादा महंगी होती है, यहाँ पे सिर्फ आपको फ़्लाइट का खर्चा देना है।
अगर मैं हॉस्टल्स की बात करूं तो अगर आप ऐसे कॉलेज स्टूडेंट जाते हैं या दोस्तों की तरह साथ घूमने जाते हैं तो आपको यहाँ पे हॉस्टल्स पाँच सौ रुपये पर नाइट से स्टार्ट होते हुए मिल जाएंगे। ऑफकोर्स अगर आपका बजट ज़्यादा है तो आप ज़्यादा रुपये खर्च कर सकते हैं, पर आपको यहाँ पर पाँच सौ रुपये वाले भी मिल जाएंगे, हज़ार वाले भी मिल जाएंगे, चार हज़ार वाले भी मिल जाएंगे। आपका जो भी बजट हो आपको यहाँ पे हॉस्टल्स उस हिसाब से मिल जाएंगे। यही नहीं, अगर आप दोस्तों के साथ में होटल्स में रुकना चाहते हैं, फैमिली के साथ गए घूमने के लिए, ऑफकोर्स होटल में रुकना ज़्यादा प्रेफर करेंगे, तो आपको यहाँ पे सस्ते होटल्स भी मिल जाएंगे जिनका प्राइस थाउजेंड रुपीज़ पर नाइट से स्टार्ट होता है। ऑफकोर्स आपको यहाँ पे फाइव स्टार होटल्स भी मिलेंगे जिनका प्राइस पाँच हज़ार रुपये, आठ हज़ार रुपये पर नाइट के हिसाब से होता है। तो अगर आप यहाँ पे दस पंद्रह दिन भी गुजारते हैं तो आप दस से पंद्रह हज़ार रुपये ही खर्च करेंगे अगर आप एक दिन के पंद्रह सौ रुपये भी देते हैं तो। किसी भी European country में जाते हैं तो दो से पाँच दिन रुक के मज़ा नहीं आता है, एटलीस्ट उस जगह पे दस से पंद्रह दिन रुके जहाँ पे आपको लगता है कि यूरोप में बहुत ज़्यादा पैसे खर्च होंगे। वहीं सर्बिया में आपके उतने ज़्यादा रुपए खर्च नहीं होंगे। फोर्टी फोर्टी फाइव थाउजेंड रुपये फ़्लाइट का ज़रूर है, बट एक बार यहाँ पहुँचने के बाद आप कर सकते हैं एंजॉय कम पैसों में। सर्बिया में एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए आप इनकी बस का इस्तेमाल कर सकते हैं जो कि बहुत किफ़ायती है। आप इनकी ऑनलाइन सर्विस का यूज़ कर सकते हैं, ऑनलाइन टिकट बुक कर सकते हैं। खाने पीने के मामले में भी सर्बिया इतना महंगा नहीं है, आपको वहाँ पे होटल्स में मिल जाएंगे, कैफ़ेज़ में मिल जाएंगे एक डिसेंट प्राइस में एक डिसेंट मील। आपको बहुत ज़्यादा यूरोज़ या डिनार खर्च करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपको बताया कि सर्बिया में अगर आप घूमने जाने का प्लान करते हैं तो एटलीस्ट आपके कितने पैसे खर्च हो सकते हैं। अगर आप forty five thousand rupees flight का रखेंगे एक साइड में और ऊपर से ऐड कर लेंगे twenty five to thirty thousand rupees और, तो आप दस से पंद्रह दिन आराम से सर्बिया घूम सकते हैं या उससे ज़्यादा भी घूम सकते हैं अगर आप और कंजूसी से यूज़ करें उस पैसे के। तो इस वीडियो में मैंने ये नहीं बताया कि क्या क्या चीज़ें आपको वहाँ पर देखनी चाहिए, घूमने जाने के लिए जानी चाहिए। अगर आप चाहते हैं कि उसके बारे में एक अलग सी वीडियो बनाऊँ तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में मुझे बताएं। इस वीडियो के लिए दोस्तों इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।